हेलो स्टूडेंट्स, मैं ANUPRITA MISHRA आज आप लोगों से sources, वोल्टेज सोर्स और Current Source का जो Dependent और Independent वाला टॉपिक लेकर चल रही हूँ, उसका थर्ड पार्ट डिस्कस करने जा रही हूँ, जिसमें मैं Current Sources को डील करूँगी। इससे पहले मैंने आपसे वोल्टेज sources Independent और Dependent वाले डिस्कस किए से किए थे और Dependent से रिलेटेड मैंने बहुत सारे कॉन्सेप्चुअल बातें वहाँ की थी। सम्स मैंने डील नहीं किए थे। एक बार Current Sources Dependent वाले भी डिस्कस हो जाए तो उसके बाद मैं केवीएल केसीएल के क्वेश्चंस उठाऊँगी और उसमें मैं फिर Dependent Sources का कंसिडरेशन करूँगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं Current Source के बारे में बात करना। पहले मैं Independent Current Source की बात करूँगी या अनकंट्रोल्ड या आइडियल Current Source की, फिर मैं उसको आपको as compare to ideal current source फिर मैं प्रैक्टिकल Current Source की बात करती हूँ। यहाँ पर मैंने एक आपको आइडियल Current Source शो करके रखा हुआ है, जो इसका मैग्नीट्यूड जो है, जो कितना करंट डिलीवर करता है टू एम्पियर का, और ए और बी इसके टर्मिनल है जिस पर हम कोई भी लोड रेजिस्टेंस या लोड Circuit लगा सकते हैं। ये Current Source जितने के लिए डिक्लेयर्ड होता है टू एम्पियर्स के लिए जैसे डिक्लेयर्ड है, तो ये हमेशा ए टर्मिनल से टू एम्पियर ही करंट देगा, चाहे लोड कुछ भी लगा हो। लोड की वैल्यू चाहे टू ओम्स हो, थ्री ओम्स हो, टेन ओम्स हो, थाउजेंड ओम्स हो, ये हमेशा कितना करंट देगा, टू एम्पियर ही, क्योंकि ये कांस्टेंट करंट सोर्स सप्लायर है और ये आइडियल सोर्स है। तो आइडियल सोर्स जो होता है वो जितने के लिए डिक्लेयर्ड होता है उतना करंट वो देगा ही देगा। हाँ, नेचुरली आरएल की वैल्यू बदलेंगे, उसमें से बहने वाला करंट टू एम्पियर ही रहेगा। आरएल की वैल्यू बदलेंगे तो वोल्टेज इसके अक्रॉस का वीएल जो है वो बदलता रहेगा, मतलब आरएल बदलने पर वीएल बदलेगा। तो क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है Independent Current Source की, आइडियल सोर्स की? IL always constant irrespective of RL. RL की चाहे कुछ भी वैल्यू हो, आईएल आई जो है या आईएल जो है हमेशा कांस्टेंट रहता है और उतना ही रहता है जितने के लिए वो डिक्लेयर्ड है। मतलब इससे बाहर आने वाला करंट, लोड रेजिस्टेंस से बहने वाला करंट जिसको मैं आईएल नाम दे रही हूँ, वो दो एम्पियर ही रहेगा। और वीएल तो आरएल बदलेगा तो वीएल भी बदलेगा। अब देखिए कि Dependent Sources कैसे होते हैं। Dependent सोर्स अगर मैं कह रही हूँ कि I equal to two ampere से, तो ये जितने के लिए डिक्लेयर्ड है उतना ये करंट नहीं देगा, उससे हमेशा कम देगा। क्यों ऐसा? तो प्रीवियस मैंने वोल्टेज सोर्स वाले वीडियो में डिस्कस किया था कि इसकी वैल्यू जो होती है किसी भी बैटरी की या करंट सोर्स प्रोवाइडर की या वोल्टेज सोर्स प्रोवाइडर की, उसका अपना इंटरनल रेजिस्टेंस होता है, इंटरनल हिंड्रेंस होता है। जिस भी पर्टिकुलर टेक्निक पे वो बना हुआ है, अगर केमिकल रिएक्शंस पे बना हुआ है या इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट से बना हुआ है, तो सबका अपना इंटरनल रेजिस्टेंस होता है या इंटरनल हिंड्रेंस होता है या इंटरनल रुकावट होती है। तो अगर ये हमने बनाया है टू एम्पियर के लिए, तो ये कभी भी टू एम्पियर नहीं देगा, ये हमेशा उससे कम देगा। कितना कम देगा ये डिपेंड करता है लोड रेजिस्टेंस पर या लोड Circuit पर।
ठीक है, अगर ये 2 एम्पियर है तो हो सकता है आर एल को 1.9, 1.95 इतना एम्पियर्स का करंट दे, तो बाकी का 0.05 करंट कहाँ जा रहा है, तो इंटरनली वो कहीं फ्लो हो जा रहा है। इसका मतलब अब इस पूरे फिनोमेना को मैं कैसे रिप्रेजेंट कर सकती हूँ, मैं ऐसे रिप्रेजेंट कर सकती हूँ कि 2 एम्पियर करंट इससे बाहर निकल रहा है, यहाँ तक 2 एम्पियर आ रहा है, थोड़ा सा करंट डाइवर्ट होके दूसरे पाथ पर चला जा रहा है उसके इंटरनल रेजिस्टेंस वाले, और बाकी का करंट जो 1.95 है, 1.98 है या 1.9 है वो बाहर, बाहर के लोड रेजिस्टेंस को मिल जा रहा है। तो ये छोटा सा जो करंट यहाँ से बह जा रहा है, डाइवर्ट हो जा रहा है 0.02 का, या जो भी मैं डिफरेंस बता रही हूँ 2 एम्पियर और 1 आर एल से बहने वाले करंट का, वो डिफरेंस यहाँ से फ्लो हो जा रहा है। तो इस तरीके से जो इंटरनल रेजिस्टेंस जिसकी मैं बात कर रही हूँ करंट सोर्स के अंदर, चाहे वो केमिकल रिएक्शंस के कारण हो या इलेक्ट्रॉनिक, अ, डिवाइसेस जो यूज हो रहे हैं उनके इंटरनल रेजिस्टेंस की बात करूं, ये internal resistance current source practical वाला जो है या Dependent करंट सोर्स है उसके साथ हमेशा शंट में या पैरेलल में ही शो होगा। क्यों? क्योंकि अगर इसको मैं शंट में ना शो करूं, सीरीज में शो कर दूंगी, तो 2 एम्पियर का करंट सीरीज से भी कितना बहेगा, 2 एम्पियर का ही करंट बहेगा, तो बाहर भी मुझे कितना करंट मिलेगा, 2 एम्पियर का ही करंट बहेगा। इसको मैं फिगर ड्रॉ करके समझा देती हूँ। ये अगर मैं इंटरनल रेजिस्टेंस को करंट सोर्स के साथ सीरीज में दिखा देती हूँ, इसके इंटरनल रेजिस्टेंस को, तो ये करंट सोर्स इधर से भी 2 एम्पियर दे रहा है और यहाँ से भी 2 एम्पियर ही बहेगा, क्योंकि ये दोनों सीरीज में है, तो लोड को भी कितना करंट मिलेगा, 2 एम्पियर। मतलब ये करंट सोर्स का इंटरनल रेजिस्टेंस सीरीज में शो नहीं होना चाहिए, ये पैरेलल में शो होना चाहिए, तभी पैरेलल, पैरेलल में हम कुछ डाइवर्शन ऑफ करंट शो कर सकते हैं। तो यही सारी बातें मैंने बताई है कि इंटरनल रेजिस्टेंस करंट सोर्स का Dependent वाले का एग्जिस्ट करता है, और ये जो आर आई है इंटरनल रेजिस्टेंस जिसको मैं आर आई बोल रही हूँ, कैपिटल आर आई, ये हमेशा इलेक्ट्रिकली पैरेलल में ही शो किया जाता है, क्योंकि पैरेलल Circuit में ही करंट का डाइवर्शन पॉसिबल है। और ये आर आई की वैल्यू जो है ये बहुत बड़ी होनी चाहिए, क्योंकि अगर आर आई की वैल्यू ज़्यादा नहीं हुई तो 2 एम्पियर का मैक्सिमम करंट इस छोटे रेजिस्टेंस से बह जाएगा और छोटा सा करंट बाहर को लोड को मिलेगा। मतलब ऐसा करंट सोर्स मेरे लिए किसी मतलब का नहीं है कि अंदर ही अंदर ज़्यादा करंट बह जा रहा है और बाहर थोड़ा सा आ रहा है, तो मैं ऐसा करंट सोर्स क्यों परचेस करूँगी, तो वो यूजलेस हमारे लिए करंट सोर्स होगा। इसका मतलब इसका इंटरनल रेजिस्टेंस कैसा होना चाहिए, हाई होना चाहिए, और उसका जो ऑर्डर होता है वो किलो ओम्स का होता है। और यही अगर मैं कहूँ कि, अ, छोटा सा करंट यहाँ पे बह जाएगा, इसकी वैल्यू आर आई की वैल्यू किलो ओम्स में होगी, तो छोटा सा करंट इसमें से बहेगा तो ज़्यादा करंट बाहर से फ्लो हो जाएगा।
अब ये तो सारी बातें हो गई Dependent Current Source की with respect to Independent Current Source, पर साथ में हम ये भी देखें कि 2 एम्पियर्स का करंट यहाँ तक गया, छोटा सा करंट कैपिटल आर आई में डाइवर्ट हो गया और मैक्सिमम करंट बाहर गया, पर नेचुरली आर एल की वैल्यू बदलेगी तो हमेशा आर आई और आर एल में करंट का डिस्ट्रीब्यूशन बदल जाएगा। फिर से मैं रिपीट करूं, आर एल की वैल्यू बदलेगी तो आर आई से बहने वाला डाइवर्ट होने वाला करंट भी बदल जाएगा, मतलब आर एल से बहने वाला करंट भी बदल रहा है, आर एल से बहने वाला करंट बदल रहा है, मतलब ये I L की वैल्यू हमेशा 2 एम्पियर से छोटी ही रहेगी। कितनी छोटी रहेगी वो किस पर डिपेंड कर रहा है, आर एल पर। मतलब इस Dependent Current Source को कौन कंट्रोल कर रहा है, एक्सटर्नल रेजिस्टेंस या एक्सटर्नल लोड रेजिस्टेंस, या कौन कंट्रोल कर रहा है तो एक्सटर्नल लोड Circuit कंट्रोल कर रहा है। और आर एल की वैल्यू 2 से कितनी छोटी होगी, I L की वैल्यू 2 से कितनी छोटी होगी 2 एम्पियर से, ये कौन डिसाइड करता है, ये आर एल ही डिसाइड करता है। तो इस तरीके से 2 एम्पियर से छोटा करंट लोड रेजिस्टेंस से बहेगा और इसका और इसका जो डिफरेंस होगा वो आर आई से फ्लो हो जाएगा। अब मैं अगर आपसे बात करूं कि प्रैक्टिकल करंट सोर्स में तो आर आई की वैल्यू किलो ओम्स में होनी चाहिए, तो आइडियल करंट सोर्स में इसकी वैल्यू कितनी होनी चाहिए, तो आइडियल सोर्स में इसकी वैल्यू इनफाइनाइट रेजिस्टेंस के बराबर होनी चाहिए, तभी तो इनफाइनाइट मतलब ये क्या बिहेव कर रहा है, ओपन Circuit जैसा बिहेव कर रहा है। मतलब आइडियल करंट सोर्स का इंटरनल रेजिस्टेंस कितना होता है, इनफाइनाइट, और प्रैक्टिकल करंट सोर्स का रेजिस्टेंस कितना होता है, ज्यादा किलो ओम्स में बहुत बड़ा। ठीक है, अब मैंने एक ये कंपैरेटिव चार्ट आपको आ, बना के दिया हुआ है, मैं इसको जूम कर लेती हूँ बताने के लिए कि हम कंपैरिजन किस सेंस में कर रहे हैं। आप स्क्रीन पर एक कंपैरेटिव चार्ट देख रहे हैं, इसमें मैंने sources और पैरामीटर्स का ऐसा डिस्कशन किया है। इस टेबल के right left most top corner पे देखिए सोर्स और पैरामीटर लिखा है। सोर्स मैंने कंसिडर किए हुए हॉरिजॉन्टल, मतलब कॉलम्स की जो हेडिंग्स है वो वोल्टेज सोर्स और करंट सोर्स है, जिसमें आइडियल करंट सोर्स और प्रैक्टिकल करंट सोर्स की भी बात कर रही हूँ और वोल्टेज सोर्स में भी आइडियल और प्रैक्टिकल वोल्टेज सोर्स की भी बात कर रही हूँ। पैरामीटर्स मैंने जो अलग-अलग जिसके जिसके रिस्पेक्ट में मैं कंपेयर करूंगी वोल्टेज सोर्स करंट सोर्स को, वो पैरामीटर्स है internal resistances, connection of internal resistance, voltage और करंट। uh, अब सबसे पहले मैं इंटरनल रेजिस्टेंस की बात करूं, वोल्टेज सोर्स अगर देखती हूं तो आइडियल वोल्टेज सोर्स का इंटरनल रेजिस्टेंस हमेशा जीरो रहता है और प्रैक्टिकल वोल्टेज सोर्स का इंटरनल रेजिस्टेंस बहुत छोटा होता है, जो सीरीज में होता है ten to the power minus two order का, इतने छोटे ओम्स का होता है। करंट सोर्स की बात करूं तो आइडियल करंट सोर्स का इंटरनल रेजिस्टेंस जो होता है वो इनफाइनाइट होता है और प्रैक्टिकल करंट सोर्स का जो इंटरनल रेजिस्टेंस होता है वो किलो ओम्स में होता है। अब कनेक्शन की बात कर ले, इंटरनल रेजिस्टेंस का कनेक्शन कैसा होता है, तो आइडियल वोल्टेज सोर्स का इंटरनल रेजिस्टेंस जीरो है तो हम कनेक्शन की बात ही नहीं करेंगे। वोल्टेज सोर्स जो प्रैक्टिकल वाला है उसका इंटरनल रेजिस्टेंस स्मॉल आर आई जो होगा वो सीरीज में होगा वोल्टेज सोर्स के साथ, और करंट सोर्स जो आइडियल वाला है उसका इंटरनल रेजिस्टेंस इनफाइनाइट है तो यहाँ पर कनेक्शन की बात करने का कोई मतलब ही नहीं है। या आप ये कह सकते हैं जैसा अभी थोड़ी देर पहले बताया था कि इनफाइनाइट इंटरनल रेजिस्टेंस है, मतलब पैरेलल में ओपन Circuit है। तो इस तरीके से हम आइडियल करंट सोर्स के इंटरनल रेजिस्टेंस को शो कर सकते हैं। पर प्रैक्टिकल करंट सोर्स का इंटरनल रेजिस्टेंस जो होगा वो क्वांटिटी में बहुत बड़ा है, कैपिटल आर आई से शो हो रहा है और वो पैरेलल में शो होता है। अब हम बात करें वोल्टेज सोर्स का जो वोल्टेज है, मतलब वीएल, जो लोड ए और बी के अक्रॉस अपीयर होने वाला जो वोल्टेज होता है वो कांस्टेंट होता है वोल्टेज सोर्स की केस में और आइडियल वोल्टेज सोर्स की केस में, और प्रैक्टिकल वोल्टेज सोर्स की केस में आरएल बदलने पर वीएल बदलता ही बदलता है। प्रीवियस वीडियोस को आप रेफर कर सकते हैं, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ। करंट सोर्स जो होता है आइडियल वाला, उसका वोल्टेज तो टर्मिनल का आरएल पर निर्भर कर ही रहा है, तो मतलब ए बी टर्मिनल के बीच का वोल्टेज जिसे मैं वीएल नाम दे रही हूँ या फिर आरएल के अक्रॉस के वोल्टेज को वीएल नाम दे रही हूँ, आरएल बदलने पर वीएल बदलेगा ही बदलेगा। और साथ में प्रैक्टिकल, प्रैक्टिकल करंट सोर्स की अगर हम बात करें तो वीएल भी बदलता है आरएल बदलने पर, मतलब करंट सोर्स के केस में वीएल तो आरएल बदलने पर बदलेगा ही बदलेगा, चाहे आइडियल करंट सोर्स हो या फिर प्रैक्टिकल करंट सोर्स हो। अब पैरामीटर्स में करंट की बात कर लूं, मतलब ए से बाहर आने वाला जो करंट है जिसे मैं आईएल नाम दे रही हूं, ये करंट जो है वोल्टेज सोर्स की केस में आरएल पर डिपेंड करता है हर हाल में, चाहे आइडियल वोल्टेज सोर्स हो या प्रैक्टिकल वोल्टेज सोर्स हो। आईएल बदलता ही बदलता है जैसे आरएल बदलता है। पर करंट सोर्स आइडियल की बात करूं तो ए से निकलने वाला जो लोड करंट है आईएल, वो हमेशा कांस्टेंट रहता है, पर प्रैक्टिकल करंट सोर्स की केस में ये वाला जो करंट रहता है ये हमेशा आरएल की वैल्यू पर ही डिपेंड करता है, जो मैंने एक्सप्लेन कर दिया है। अब मैं नेक्स्ट पार्ट में करंट सोर्स को कंसिडर करूंगी थोड़ा सा और उससे रिलेटेड आपको डिटेल्स और दे दूंगी। ये टेबल जो है हमें कंपैरेटिव चार्ट बता रहा है। यहाँ पर मैं वोल्टेज सोर्स से रिलेटेड जैसा मैंने आरएल को बदल बदल कर डिस्कशन किया था वो मैं डिस्कशन नेक्स्ट पार्ट में करूंगी और साथ में मैं सम्स भी हैंडल कर लूंगी। तो उम्मीद है आपको ये मेरा छोटा सा वीडियो पसंद आया होगा, तो प्लीज़ तुरंत लाइक करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। ये छोटे-छोटे जो पार्ट्स में मैं छोटे-छोटे कंसेप्ट्स को डिस्कस कर रही हूँ या छोटे-छोटे टॉपिक्स को ले रही हूँ, ये इलेक्ट्रिकल Circuits में इम्पोर्टेंस रखते हैं। तो keep on watching. Thank you.